Hello and welcome to current affairs TV. यह वीडियो सामान्य ज्ञान के सवाल और जवाब का पार्ट एक है। अंतिम सवाल आपके लिए है, उसका जवाब कमेंट जरूर करें। Let's start. प्रश्न नंबर एक, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? इसका उत्तर है बोधगया में। एक्सप्लेनेशन, गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व लुम्बिनी में हुआ था। लुम्बिनी नेपाल में रूपांडी जिले में एक बौद्ध तीर्थ स्थल है। बिहार की राजधानी पटना के गया जिले के बोधगया शहर में बोधि पेड़ के नीचे तपस्या कर रहे भगवान गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। प्रश्न नंबर दो, पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? इसका उत्तर है गुरुमुखी। एक्सप्लेनेशन, गुरुमुखी लिपि एक लिपि है जिसमें पंजाबी भाषा लिखी जाती है। गुरुमुखी का अर्थ है गुरुओं के मुख से निकली हुई। इस लिपि में तीन स्वर और बत्तीस व्यंजन होते हैं। प्रश्न नंबर तीन, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? इसका उत्तर है अरुणाचल प्रदेश में। एक्सप्लेनेशन, अरुणाचल प्रदेश भारत का एक उत्तर पूर्वी राज्य है। अरुणाचल का अर्थ हिंदी में उगते सूर्य का पर्वत होता है। इस प्रदेश की सीमाएं दक्षिण में असम, दक्षिण पूर्व में नागालैंड, पूर्व में म्यांमार, पश्चिम में भूटान और उत्तर में तिब्बत से मिलती हैं। ईटानगर राज्य की राजधानी है और बोलचाल की मुख्य भाषा हिंदी है। प्रश्न नंबर चार, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्योहार है? इसका उत्तर है असम का। एक्सप्लेनेशन, बिहू असम के तीन अलग सांस्कृतिक उत्सवों के एक समूह को दर्शाता है। असम उत्तर पूर्वी भारत में एक राज्य है। भारत भूटान तथा भारत बांग्लादेश सीमा कुछ भागों में असम से जुड़ी है। इस राज्य के उत्तर में अरुणाचल प्रदेश, पूर्व में नागालैंड तथा मणिपुर, दक्षिण में मिजोरम तथा मेघालय एवं पश्चिम में बांग्लादेश स्थित है। प्रश्न नंबर पाँच, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? इसका उत्तर है Lord William Bentinck. Explanation, Lord William Bentinck, जिन्हें विलियम कैवेंडिश बेंटिंक के नाम से भी जाना जाता है, एक हजार आठ सौ अट्ठाईस से एक हजार आठ सौ पैंतीस तक भारत के गवर्नर जनरल रहे। प्रश्न नंबर छह, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? इसका उत्तर है लाल बहादुर शास्त्री ने। एक्सप्लेनेशन, लाल बहादुर शास्त्री जी का जन्म दो अक्टूबर उन्नीस सौ चार को मुगलसराय और मृत्यु ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ छियासठ को उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में हुई थी। शास्त्री जी ने काशी विद्यापीठ से शास्त्री की उपाधि प्राप्त की और ये भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। प्रश्न नंबर सात, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका उत्तर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। एक्सप्लेनेशन, भीमराव रामजी आम्बेडकर का जन्म चौदह अप्रैल अठारह सौ और मृत्यु 6 दिसंबर 1956 को हुई थी। ये स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि एवं न्याय मंत्री, भारतीय संविधान के जनक एवं भारत गणराज्य के निर्माता थे। प्रश्न नंबर आठ, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? इसका उत्तर है जापान। एक्सप्लेनेशन, जापान एशिया महाद्वीप में स्थित देश है। जापान चार बड़े और अनेक छोटे द्वीपों का एक समूह है। ये द्वीप एशिया के पूर्व समुद्र तट यानी प्रशांत महासागर में स्थित हैं। इसके निकटतम पड़ोसी चीन, कोरिया तथा रूस हैं। जापानी अपने देश को निप्पॉन कहते हैं, जिसका मतलब सूर्योदय है। जापान की राजधानी टोक्यो है। बौद्ध धर्म देश का प्रमुख धर्म है और यहाँ की राजभाषा जापानी है। प्रश्न नंबर नौ, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? इसका उत्तर है गोवा। एक्सप्लेनेशन, गोवा क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा और जनसंख्या के अनुसार चौथा सबसे छोटा राज्य है। गोवा पहले पुर्तगाल का एक उपनिवेश था। पुर्तगालियों ने गोवा पर लगभग 450 सालों तक शासन किया और 19 दिसंबर 1961 में यह भारतीय प्रशासन को सौंपा गया। इसकी राजधानी पणजी है। प्रश्न नंबर 10, दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? इसका उत्तर है सन 1911 में। एक्सप्लेनेशन, दिल्ली आधिकारिक तौर पर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली भारत की राजधानी और एक केंद्र शासित प्रदेश है। इसमें नई दिल्ली सम्मिलित है, जो भारत की राजधानी है। 18वीं एवं 19वीं शताब्दी में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने कोलकाता को अपनी राजधानी बनाया था। प्रश्न नंबर 11, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका उत्तर है न्यूयॉर्क में। एक्सप्लेनेशन, संयुक्त राष्ट्र एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसके उद्देश्य में उल्लेख है कि यह अंतर्राष्ट्रीय कानून को सुविधाजनक बनाने के सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति, मानव अधिकार और विश्व शांति के लिए कार्यरत है। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र अधिकार पत्र पर 50 देशों के हस्ताक्षर होने के साथ हुई। इसका मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में है। प्रश्न नंबर 12, इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश सदस्य हैं? इसका उत्तर है एक सौ तिरानवे देश। प्रश्न नंबर 13, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश स्थायी सदस्य हैं? इसका उत्तर है पांच देश। ये देश हैं चीन, फ्रांस, रूस, इंग्लैंड और अमेरिका। प्रश्न नंबर चौदह, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है?
इसका उत्तर है Antonio Guterres. Explanation Antonio Guterres पुर्तगाली राजनीतिज्ञ और कूटनीतिज्ञ हैं। गुटेरेस संयुक्त राष्ट्र में नवे महासचिव हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? इसका उत्तर है दो वर्ष के लिए। प्रश्न नंबर सोलह, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? इसका उत्तर है लाला लाजपत राय को। एक्सप्लेनेशन लाला लाजपत राय भारत के एक प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी थे। इन्हें पंजाब केसरी भी कहा जाता है। सन 1928 में इन्होंने साइमन कमीशन के विरुद्ध एक प्रदर्शन में हिस्सा लिया, जिसके दौरान हुए लाठीचार्ज में ये बुरी तरह से घायल हो गए और अंततः 17 नवंबर सन 1928 को इनकी महान आत्मा ने पार्थिव देह त्याग दी। प्रश्न नंबर सत्रह, एक हजार आठ सौ सत्तावन के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? इसका उत्तर है मंगल पांडे ने। एक्सप्लेनेशन मंगल पांडे का जन्म भारत में उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के नगवा नामक गांव में 19 जुलाई 1827 को एक भूमिहार ब्राह्मण परिवार में हुआ था। मंगल पांडे एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी थे, जिन्होंने एक हजार आठ सौ सत्तावन में भारत के प्रथम स्वाधीनता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। प्रश्न नंबर 18, माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? इसका उत्तर है संतोष यादव। एक्सप्लेनेशन संतोष यादव का जन्म जनवरी सन उन्नीस सौ उनहत्तर में हरियाणा के रेवाड़ी जिले में हुआ था। उन्हें सन 2000 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया है। संतोष यादव भारत की एक पर्वतारोही हैं। वह माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली विश्व की प्रथम महिला हैं। इसके अलावा वे कांगसुंग की तरफ से माउंट एवरेस्ट पर सफलतापूर्वक चढ़ने वाली विश्व की पहली महिला भी हैं। प्रश्न नंबर 19, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? इसका उत्तर है मूल शंकर। एक्सप्लेनेशन महर्षि स्वामी दयानंद सरस्वती आधुनिक भारत के महान चिंतक, समाज सुधारक, अखंड ब्रह्मचारी तथा आर्य समाज के संस्थापक थे। उनके बचपन का नाम मूल शंकर था। प्रश्न नंबर 20, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? इसका उत्तर है स्वामी विवेकानंद ने। एक्सप्लेनेशन रामकृष्ण मिशन की स्थापना 1 मई सन एक हजार आठ सौ सत्तानवे को रामकृष्ण परमहंस के परम शिष्य स्वामी विवेकानंद ने की।
इसका मुख्यालय कोलकाता के निकट बेलूर में है। प्रश्न नंबर 21, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा? इसका उत्तर है नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। एक्सप्लेनेशन, महात्मा गांधी को पहली बार सुभाष चंद्र बोस ने 4 जून 1944 को सिंगापुर रेडियो से एक संदेश प्रसारित करते हुए राष्ट्रपिता महात्मा गांधी कहा था। प्रश्न नंबर 22, राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी है? इसका उत्तर है 52 सेकेंड। एक्सप्लेनेशन, भारत का राष्ट्रगान जन गण मन है, जो मूलतः बांग्ला भाषा में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखा गया था, जिसे भारत सरकार द्वारा 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान के रूप में अंगीकृत किया गया। इसके गायन की अवधि लगभग 52 सेकेंड निर्धारित है। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर विश्व के एकमात्र व्यक्ति हैं जिनकी रचना को एक से अधिक देशों में राष्ट्रगान का दर्जा प्राप्त है। उनकी एक दूसरी कविता आमार सोनार बांग्ला को आज भी बांग्लादेश में राष्ट्रगान का दर्जा प्राप्त है। प्रश्न नंबर 23, पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? इसका उत्तर है हृदय से। एक्सप्लेनेशन, दिल की धड़कन को नियंत्रित रखने के लिए पेसमेकर एक चिकित्सा उपकरण है जो दिल की मांसपेशियों से संपर्क करने के लिए इलेक्ट्रोड द्वारा प्रदत्त विद्युत आवेगों का उपयोग करता है। प्रश्न नंबर 24, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? इसका उत्तर है हीरा। एक्सप्लेनेशन, कार्बन का शुद्धतम रूप हीरा है। लोहा, कोबाल्ट, क्रोमियम या मैंगनीज जैसे उत्प्रेरक की उपस्थिति में ग्रेफाइट को पहली बार वर्ष 1955 में हीरे में परिवर्तित किया गया था। हीरे को कार्बन का सबसे शुद्ध रूप माना जाता है क्योंकि हीरे की संरचना सजातीय होती है और पूरे क्रम में होती है। प्रश्न नंबर 25, आपके लिए इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दे। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? ऑप्शन ए सोना, ऑप्शन बी तांबा, ऑप्शन सी चांदी, ऑप्शन डी लोहा।
Thank you. Have a nice day.